हेलो फ्रेंड, मैं Brijesh Kumar official YouTube channel government jobs for you में आपका स्वागत है। यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है और नॉन टीचिंग से संबंधित है। इस वीडियो में नॉन टीचिंग के विभिन्न पदों के बारे में बताने वाला हूँ और यह जो विभिन्न पद हैं सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। और लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में बात करें तो लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के कुल तीन पदों पर आवेदन आमंत्रित हैं। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इसमें नॉन टीचिंग के एक बड़ी वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूँ जो अच्छी खासी पोस्ट के लिए आवेदन आमंत्रित हैं और ग्रुप बी और ग्रुप सी में आवेदन आमंत्रित किया गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि यहाँ पे सीरियल नंबर, यहाँ पे ग्रुप दिया है, यहाँ पे पद का नाम दिया है, यहाँ पे पोस्ट कोड दिया है जो आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने में ध्यान रखना है। यहाँ पे पे लेवल सेवन सी पी सी के अनुसार यहाँ पे टोटल पद दिया है, यहाँ पे कैटेगरी वाइज डिटेल दी गई है और लास्ट में मैक्सिमम एज लिमिट दिया गया है। इस चैनल के द्वारा जो भी वीडियो बनाई जाती है सभी डिटेल जानकारी बताया जाता है। इसमें भी सभी डिटेल जानकारी मैं बताने वाला हूँ, यानी क्वालिफिकेशन से लेकर सभी डिटेल जानकारी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ग्रुप बी में असिस्टेंट इंजीनियर के लिए कुल सात पदों पर आवेदन आमंत्रित हैं। एज लिमिट तीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सुपरिटेंडेंट के लिए कुल दस पद हैं, एज लिमिट तीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए तीस पद पर आवेदन आमंत्रित हैं, एज लिमिट तीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के लिए कुल तीन पद हैं और एज लिमिट है अधिकतम तीस साल रखी गई है। यह जो वैकेंसी है यानी एल सिक्स का पद था, अभी तक जो मैं नाम लिया हूँ सीरियल नंबर एक से लेकर चार तक। सीरियल नंबर पाँच से जो आवेदन आमंत्रित हैं ग्रुप सी में हैं, जिसमें सीनियर असिस्टेंट के लिए दस पद हैं और एज लिमिट तैंतीस साल हैं। सीनियर टेक्नीशियन के लिए चौदह पद हैं, एज लिमिट तैंतीस साल हैं। जूनियर असिस्टेंट के लिए चौबीस पद हैं, एज लिमिट अधिकतम सत्ताईस साल हैं। टेक्नीशियन के लिए कुल तीस पद हैं, एज लिमिट अधिकतम सत्ताईस साल हैं। और ऑफिस अटेंडेंट के लिए कुल सात पद हैं और इस पद के लिए एज लिमिट है सत्ताईस साल। और लैब अटेंडेंट के लिए कुल पंद्रह पद हैं, एज लिमिट अधिकतम सत्ताईस साल दिया गया है। अब एज लिमिट की कैलकुलेशन जो करना है तो 18 साल से पूर्ण कर लिए हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नॉर्म्स हैं या रूल्स हैं वो अप्लीकेबल हैं एज लिमिट में, यानी एज लिमिट में जो छूट हैं वो अप्लीकेबल हैं। अब मैं बात करता हूँ इसमें जो डिटेल जानकारी है यानी क्वालिफिकेशन। तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन जूनियर इंजीनियर के लिए बात करें तो फर्स्ट डिवीजन बी या B tech in civil engineering या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए। यदि ये क्वालिफिकेशन आपके पास नहीं है तो first division diploma in civil या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में है और एक्सीलेंट कम्युनिकेशन यानी अकादमिक रिकॉर्ड हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं।
सुपरिटेंडेंट के लिए जो आवेदन आमंत्रित हैं, क्वालिफिकेशन की बात करें तो फर्स्ट डिवीज़न है बैचलर डिग्री या इक्विवेलेंट होना चाहिए। यदि आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो मास्टर डिग्री एनी डिसिप्लिन में है पचास परसेंट अंक के साथ में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इन पद के लिए नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी एम एस वर्ड का अच्छा ज्ञान होना चाहिए। इससे रिलेटेड एक नोट भी दिया है जिसमें लिखा हुआ है कि फॉर लीगल बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री लॉ में है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, या जो है फाइनेंस और अकाउंट में बैचलर डिग्री है या मास्टर डिग्री कॉमर्स या अकाउंटेंसी या बैंकिंग या फाइनेंस से रिलेटेड भी हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए जो क्वालिफिकेशन की बात करें तो फर्स्ट फर्स्ट क्लास भी बीटेक या एमसीए आपके पास हैं तो अप्लाई करेंगे। यदि ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो डिप्लोमा इंजीनियरिंग फील्ड में है और एक्सीलेंस एकेडमिक रिकॉर्ड आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो bachelor degree in science subject में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा ये भी क्वालिफिकेशन नहीं है तो master degree in science subjects में है, पचास परसेंट यानी सेकेंड डिवीजन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में जो पद है उसकी बात करें तो इसमें जो क्वालिफिकेशन है बैचलर डिग्री लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस या बैचलर डिग्री साइंस या आर्ट या कॉमर्स हैं और bachelor degree in library information science है। यदि डिजाइबर में यदि आपके पास P G D C A है तो आप डिजाइबर में रहेंगे। सीनियर असिस्टेंट का जो पद है ग्रुप सी में तो बारहवीं क्लास पास लेवल पे आवेदन आमंत्रित हैं। इसके अलावा टाइपिंग स्पीड है पैंतीस वर्ड पर मिनट जो कंप्यूटर पे आपको टाइपिंग करना है, एम एस वर्ड प्रोसेसिंग या स्पीड शीट पे टाइपिंग करना है। इसके लिए सीनियर सेकेंडरी लेवल पे यदि आपके पास कॉमर्स भी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें एक नोट दिया है जिसमें फाइनेंस एंड अकाउंट से रिलेटेड भी आपके पास कोई स्किल्स हैं या कंप्यूटर स्किल्स या सॉफ्टवेयर हैं, टैली लाइक टैली या कॉमर्स अकाउंटेंसी या बैंकिंग फाइनेंस से रिलेटेड तो आपको प्रेफर किया जाएगा। आप अप्लाई करेंगे तो आपको ज़्यादा महत्व दिया जाएगा। सीनियर टेक्नीशियन के लिए जो आवेदन आमंत्रित हैं बारहवीं क्लास साइंस सब्जेक्ट से फर्स्ट डिवीजन होना चाहिए। यदि ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो बारहवीं क्लास साइंस सब्जेक्ट से यानी फिफ्टी परसेंट अंक के साथ में पास आउट हैं और आईटीआई हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि दसवीं क्लास पास हैं फर्स्ट डिवीजन और आईटीआई टू ईयर का सर्टिफिकेट है ट्रेड से रिलेटेड तो अप्लाई कर सकते हैं। डिजाइबर में बैचलर डिग्री है। Junior technical sorry junior assistant के लिए जो क्वालिफिकेशन है बारहवीं क्लास पास लेवल पे आवेदन आमंत्रित हैं। साथ में टाइपिंग स्पीड पैंतीस वर्ड पर मिनट जो कंप्यूटर पे आपको देना है। इसके लिए एक नोट दिया है कि फाइनेंस एंड अकाउंट में या कॉमर्स से रिलेटेड आपके पास कोई सर्टिफिकेट या क्वालिफिकेशन है तो आपको प्रेफर किया जाएगा। टेक्नीशियन के लिए जो आवेदन आमंत्रित हैं बारहवीं क्लास साइंस सब्जेक्ट से फर्स्ट डिवीजन होना चाहिए। यदि ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो बारहवीं क्लास के सब फिफ्टी परसेंट यानी बारहवीं क्लास फिफ्टी परसेंट अंक के साथ में पास आउट होना चाहिए और साथ में आईटीआई वन ईयर का ट्रेड से रिलेटेड है, आईटीआई ट्रेड से रिलेटेड तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो दसवीं क्लास साइंस सब्जेक्ट से फर्स्ट डिवीजन पास आउट हैं और आईटीआई सर्टिफिकेट है टू ईयर का तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं।
यदि ये दोनों क्वालिफिकेशन नहीं है आपके पास, यानी तीनों क्वालिफिकेशन नहीं है, तो diploma in engineering three year का ड्यूरेशन वाले हैं आपके पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट कोड जो है पी नाइन में ऑफिस अटेंडेंट के लिए जो आवेदन आमंत्रित हैं, इसके लिए बारहवीं क्लास पास आउट हैं और लैब अटेंडेंट के लिए जो आवेदन आमंत्रित हैं, बारहवीं क्लास साइंस सब्जेक्ट से पास आउट लेवल पे आवेदन आमंत्रित हैं। यहाँ तक तो आपको समझ में आ गई होगी। अब हम बात करते हैं अदर डिटेल जानकारी। तो देखिए जो एज लिमिट में छूट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नॉर्म्स अप्लीकेबल हैं, इन सभी पद के लिए एज लिमिट में छूट है वो अप्लीकेबल है। यहाँ पे general terms and condition instruction दिया है, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए कुछ एप्लीकेशन शुल्क लग रहा है, इसकी हम बात करते हैं जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हम बात करते हैं S C S T women और E S M P W D candidate के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क हैं और अदर डेन हैं एक हज़ार रुपये हैं। इसके अलावा जो जिस पोस्ट के लिए अदर टेस्ट है जिसमें स्किल टेस्ट हैं, इसमें S C S T women और E S M P W D के लिए दो सौ पचास रुपये हैं और अदर कैटेगरी के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क हैं। यह जो एप्लीकेशन शुल्क है आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं। इसके अलावा हम और भी डिटेल जानकारी इसमें देखते हैं। तो जैसे आपको सिलेक्शन प्रोसेस की हम बात करें तो इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन है इसी के आधार पे डिटेल जानकारी आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और शॉर्ट लिस्ट करने के उपरांत वेबसाइट पे डिटेल जानकारी अपलोड कर दी जाएगी। यदि आप कहीं पे और वर्क में हैं, वर्किंग में हैं, तो आपको क्या करना है, इसके लिए जो है एनओसी बनाकर आपको देना है। अब यहाँ पे आते हैं तो indicator distributed post wise reserve category के लिए, तो ये तो कैटेगरी वाइज पद दिया है, इसमें ज़्यादा आपको डिटेल जानकारी दी गई है कैटेगरी वाइज, तो ये तो आप देख सकते हैं। और मैं ट्राई करूँगा कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दे दूँ, जिससे कि आपको notification डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। साथ ही आप व्हाट्सअप ग्रुप से ऐड हो सकते हैं। व्हाट्सअप ग्रुप से ऐड होकर आप व्हाट्सअप ग्रुप जो है एडमिन मोड में रखा हुआ है, तो आप कमेंट करेंगे तो मैं notification आपको प्रोवाइड कर दूंगा। दूसरी बात कि हम बात करें कि यह जो वैकेंसी है कहाँ पे आया है, यह जानना सबसे ज़रूरी है। तो NIT calicut, calicut में आवेदन आमंत्रित किया गया है और इसमें विभिन्न पद हैं। अब हम देखते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म पहुंचने की जो अंतिम तिथि है वो क्या है, क्योंकि इसके बारे में इसमें डिटेल जानकारी दी गई है कहीं ना कहीं। तो इसके बारे में लास्ट डेट हम देखते हैं कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, लेकिन आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है कब तक पहुंचना चाहिए।